आज के समय में Robert Downey JR दुनिया के सबसे बेहतरीन और लोकप्रिय एक्टर हैं। ये सुपरहिट फिल्म्स IRON MAN और शेरलॉक होम्स की वजह से पूरे विश्व में फेमस हैं। रॉबर्ट का एक समय पर ड्रग एडिक्शन के तले दबे होने से आज हॉलीवुड का चेहरा बनने तक का सफ़र बहुत ही प्रेरणादायक रहा है। है Robert John Downey JR का जन्म चार अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ में मैनहट्टन न्यूयॉर्क सिटी में रॉबर्ट डाउनी सीनियर के घर हुआ। रॉबर्ट के पिता एक फिल्म निर्माता थे और उनकी मां एल्सी एक एक्ट्रेस हुआ करती थी। असल में एल्सी ही वो इंसान थी जिन्होंने रॉबर्ट को एक्टिंग सिखाई और उनका एक्टिंग की तरफ इंटरेस्ट बढ़वाया। रॉबर्ट ने भी बहुत छोटी सी उम्र में ही एक्टिंग करनी शुरू कर दी थी। सिर्फ पाँच वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी पहली फिल्म करी जिसका नाम था पाउंड। ये फिल्म रॉबर्ट के पिता ने ही बनाई थी। रॉबर्ट ने इसके बाद भी अपने पिता की कई फिल्मों में छोटे-छोटे रोल्स करे। रॉबर्ट के पिता एक DRUG ADDICT हुआ करते थे। वो बहुत ज़्यादा ड्रग्स का सेवन करते थे। उन्होंने अपने बेटे रॉबर्ट को सिर्फ छः वर्ष की उम्र में मैरिजुआना का सेवन करने दिया, जो कि सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है। रॉबर्ट उस समय पर एक बच्चे थे, उन्हें इन सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा समझ नहीं थी, तो वो भी अपने पिता की तरह ही ड्रग्स का सेवन करने लगे। जब तक वह आठ वर्ष के हुए उन्हें ड्रग्स की लत लग गई थी। रॉबर्ट का बचपन बहुत ही मुश्किलों में बीता, क्योंकि उनके माता-पिता का डाइवोर्स हो चुका था और इसके बाद वो अपने पिता के साथ लॉस एंजलिस में रहने लगे। यहाँ पर भी वो ड्रग्स का सेवन करते थे। जब वह सोलह साल के हुए तो उन्होंने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी और वापस न्यूयॉर्क अपनी माँ के पास रहने आ गए। वो फिर से फिल्मों की तरफ गए और नाइनटीन एटी थ्री से नाइनटीन नाइंटी तक उन्होंने कई फिल्मों में काम करा, जिसकी वजह से वो अब लोगों की नज़रों में आने लगे थे। पर इस समय पर भी उनका ड्रग्स की तरफ एडिक्शन रुका नहीं। नाइनटीन नाइंटी में रॉबर्ट ने कई बार नशे से पीछा छुड़ाने की कोशिश करी, पर हर बार उन्हें निराशा ही हाथ लगी। पर साथ ही साथ उनका हॉलीवुड में करियर आगे बढ़ता रहा। उन्होंने अब मीडिया की नज़रों में एक बेहतरीन एक्टर की इमेज बना ली। इसी बीच उनकी कुछ मूवीज़ काफ़ी हिट हुई, जैसे कि सोप डिश और शॉर्टकट्स। उनके करियर में एक ऐसा भी समय आया जब वो नाइनटीन नाइंटी टू में चैपलिन फिल्म में एक्टिंग की वजह से ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुए। सभी लोग रॉबर्ट की एक्टिंग से बहुत ही ज़्यादा खुश थे। अट्ठाईस वर्ष के इस नौजवान को एक्टिंग यूं मानो भगवान की ओर से तोहफे में मिली थी, पर ऐसा कहना गलत होगा क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मेहनत भी बहुत करी थी। जहां एक तरफ उनकी एक्टिंग की तारीफ़ें होती थी, वहीं दूसरी तरफ उनके ड्रग एडिक्शन और विवादों में घिरे रहने की वजह से उनकी खूब निंदा भी होती थी। नाइनटीन नाइंटी टू में उन्होंने डेबोरा फैल्कनर नाम की एक लड़की से शादी करी और करीब तीन चार सालों तक वो विवादों से दूर रहे। जहां उनकी ज़िंदगी ट्रैक पर आने ही वाली थी, तभी उनकी ज़िंदगी में एक और मुसीबत आ गई।
वो ड्रग्स के सिलसिले में पकड़े गए और उन्हें एक वर्ष जेल की सज़ा सुनाई गई। उन्होंने एक साल जेल में गुजारा, जहां दूसरे कैदी उन्हें बहुत पीटा करते थे। उनकी वहां इतनी पिटाई होती थी कि वो दो बार अपने ही खून के टब में सोकर उठे। ये समय रॉबर्ट की ज़िंदगी का सबसे मुश्किल समय था। जेल से छूटने के बाद उनकी पत्नी डेबोरा फैल्कनर ने भी उन्हें डाइवोर्स का नोटिस भेज दिया। इसके बाद भी दो हज़ार एक तक उन्हें कई बार अरेस्ट किया जा चुका था। इसके बाद दो हज़ार चार में उनकी ज़िंदगी में एक मोड़ आया, जब वो सुजन लेविन नाम की एक लड़की से मिले। उन्हें एक दूसरे से मिलते ही प्यार हो गया। उन्होंने दो हज़ार पाँच में शादी कर ली। सुजन ने रॉबर्ट के सामने एक डिमांड रखी कि अगर रॉबर्ट को सुजन के साथ रहना है तो उन्हें ड्रग्स छोड़ना होगा। रॉबर्ट ने ड्रग्स और सुजन के बीच सुजन को चुना और हिम्मत जुटाते हुए ड्रग्स को छोड़ने लगे। शुरुआत में ये मुश्किल था, पर रॉबर्ट ने हिम्मत करके इस एडिक्शन को अलविदा कह दिया। उन्होंने इस बीच कई फिल्मों में भी काम किया, पर उनकी ज़िंदगी का सबसे अहम समय अब आने वाला था जब उन्हें IRON MAN फिल्म के लिए टोनी स्टार्क के रोल का ऑफर मिला। उन्होंने ऑफर एक्सेप्ट करा और इस मूवी के बाद वो एक बॉक्स ऑफिस स्टार बन गए। उन्हें पूरी दुनिया से खूब प्यार मिला। इसके बाद तो उनकी हर मूवी ब्लॉकबस्टर कहलाई गई, जिनमें बहुत बड़ी बड़ी फिल्मों के नाम भी हैं, जैसे Avengers, Captain America Civil War, Sherlock Holmes और भी गई। आज रॉबर्ट को पूरे विश्व में IRON MAN के नाम से जाना जाता है। ऐसा सिर्फ इसलिए क्योंकि इनकी एक्टिंग का कोई जवाब नहीं है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं।